हेलो फ्रेंड्स, आज हम photoshop में एनिमेटेड कलर ट्रांजिशन का यूज़ हम कैसे कर सकते हैं, उसकी टेक्निक, उसका प्रोसेस आज हम देखेंगे। ये जो आपको स्क्रीन पे ये जो एनिमेशन दिख रही है, इस प्रकार की एनिमेशन हम कैसे कर सकते हैं वो आज टेक्निक में आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम एक इमेज ओपन करेंगे जिसमें हम इस प्रकार की एनिमेशन दिखाना चाहते हैं। उसके लिए हम शॉर्ट कमांड का यूज़ करेंगे कंट्रोल ओ। ये मेरी इमेज है, इस इमेज को मैंने सेलेक्ट करके डबल क्लिक किया तो ये इमेज हमारे photoshop एप्लीकेशन के अंदर ओपन हो गई है। ये जितना भी वाइट एरिया मुझे दिख रहा है, इस कार की जो बॉडी का जो पार्ट है, इसका मुझे सिलेक्शन बनाना है। इसका सिलेक्शन बनाने के लिए इस बार हम पेन टूल का यूज करेंगे। पेन टूल का जो शॉर्ट कमांड होता है वो P होता है, या फिर आप टूल बॉक्स में यहाँ पर पेन टूल को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप अपनी इस इमेज को थोड़ा जूम कर लीजिए। जूम करने के लिए हम शॉर्ट कमांड कंट्रोल प्लस का यूज करेंगे और with the help of space bar आप अपनी इस इमेज को थोड़ा पैन कर सकते हैं ऐसे, और इमेज को और जूम कर लीजिए ताकि हम प्रॉपर देख सकें कि हम क्या चीज़ सेलेक्ट कर रहे हैं। पेन टूल की मदद से अब मैं इसका सिलेक्शन बनाऊंगा। लेफ्ट क्लिक आप दबाइए यहाँ पर, तो ये आपका एक एंकर पॉइंट यहाँ पर ऐड हो गया। और जैसे जैसे ये हमारा बॉडी का पार्ट का फ्लो जैसे चल रहा है उसके अकॉर्डिंग हम पेन टूल को यहाँ पर क्लिक करते जाएंगे और कंट्रोल दबाकर आप ये जो एंकर पॉइंट के ये जो हैंडल्स आ रहे हैं लेफ्ट और राइट, इसको आप कंट्रोल दबाकर लेफ्ट क्लिक दबाकर ऐसे ड्रैग करके इसकी जो कर्व की जो पोजीशन है उसे आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद ऑल्ट दबाकर आप चाहे तो इसका जो आगे का जो एंकर पॉइंट का जो हैंडल है उसे आप कट भी कर सकते हैं। ऑल्ट दबाकर लेफ्ट क्लिक कीजिए। उसके बाद हम एक पॉइंट यहाँ पर क्लिक करेंगे ऐसे, ऑल्ट दबाकर मैं फिर क्लिक कर देता हूँ यहाँ पर। ये देखिए, आप चाहे तो इस सिलेक्शन को रफ भी बना सकते हैं कंट्रोल दबाकर, या फिर आप ऑल्ट दबाकर भी इस हैंडल के मूवमेंट से अपने इस कर्व को पोजीशन देकर सेट कर सकते हैं। एक पॉइंट हम यहाँ भी क्लिक करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये आगे का जो सारा प्रोसेस है वो मैं आपको थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके दिखाता हूँ, क्योंकि इधर पे हमारा जो टारगेट है वो आपको पेन टूल से सिलेक्शन कैसे बनाना वो बताना नहीं है, लेकिन इस कार का जो बॉडी पार्ट है उसमें हम कलर को कैसे एनिमेट कर सकते हैं वो चीज़ बताना है। ये आगे का प्रोसेस आप लोग कंप्लीट कर लीजिए। ऐसे इसी टेक्निक से मैंने इस पूरी इमेज का सिलेक्शन बनाया हुआ है। मैंने इसका कंप्लीट सिलेक्शन बना लिया बॉडी पार्ट का with the help of pen tool. अब इस सिलेक्शन को एक्टिवेट करने के लिए हम शॉर्ट कमांड का यूज करेंगे कंट्रोल प्लस एंटर। ये मेरा सिलेक्शन बन गया। इस सिलेक्शन को मुझे 50% ग्रे कलर से फिल करना है, लेकिन उसके पहले हम एक न्यू ब्लैंक लेयर लेंगे बैकग्राउंड लेयर के ऊपर, जिसके लिए हम शॉर्ट कमांड का यहाँ पे यूज करेंगे control plus shift plus N. ये जो लेयर का डायलॉग बॉक्स खुला है हमारे सामने, इसको हम रीनेम कर देते हैं।
कलर एनिमेशन। ओके में क्लिक कर दीजिए इधर। इसे मुझे 50% ग्रे कलर से भी फिल करना है, जिसके लिए हम शॉर्ट कमांड का यहाँ यूज करेंगे शिफ्ट F5। और फिल डायलॉग बॉक्स जब खुलेगा आपके सामने तो कंटेंट्स में आप 50% ग्रे ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए, ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। इस सिलेक्शन को डीसिलेक्ट करने के लिए हम शॉर्ट कमांड का यहाँ यूज करेंगे कंट्रोल प्लस डी। अब ये जो कलर एनिमेशन वाली जो मेरी लेयर है, इसका जो ब्लेंडिंग मोड है मुझे ओवरले करना है, जिसके लिए आप यहाँ पर सिंपली क्लिक कीजिए और जो ब्लेंडिंग मोड है आपका ओवरले सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट एक्शन जो हमारा होगा, लेयर स्टाइल का हम इसमें यूज करेंगे। लेयर स्टाइल का यूज करने के लिए लेयर पैनल में आपको यहाँ बहुत सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं, जिसमें एफएक्स जो ऑप्शन है इसमें आप सिंपली क्लिक कीजिए, ऐड ए लेयर स्टाइल, जिसमें आप कलर ओवरले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। और कलर ओवरले सेलेक्ट करने के बाद आपका जो ब्लेंडिंग मोड है उसे आप ओवरले सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से आप कोई भी कलर अपना जैसे आपकी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और ये जो ब्लेंडिंग ऑप्शन है इसमें आप क्लिक करके एडवांस ब्लेंडिंग के नीचे जो ये फिल ऑपेसिटी का जो ऑप्शन आपको दिख रहा है ये 100% मुझे यहाँ शो कर रहा है, इसे आप जीरो कर लीजिए और ओके में सिंपली क्लिक कर दीजिए यहाँ पर। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा, ये जो हमारी बैकग्राउंड लेयर है, बैकग्राउंड लेयर का जो हमारा लॉक है इसे अनलॉक करना है, जिसके लिए आप बैकग्राउंड लेयर के ऊपर डबल क्लिक कर सकते हैं या फिर इस लॉक को लेफ्ट क्लिक दबाकर ड्रैग करते हुए थ्रैश के ऊपर छोड़ सकते हैं, या सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे तो भी ये अनलॉक हो जाएगा। देखिए ये अनलॉक हो गया। इसको हम रीनेम कर देते हैं। रीनेम करने के लिए आप लेयर जीरो को, जो बैकग्राउंड वाली हमारी लेयर थी, इसमें डबल क्लिक कीजिए और इसे हम रीनेम कर देते हैं कार। अब ये जो आपने न्यू लेयर बनाया था कलर एनिमेशन वाली लेयर, इसे आप सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद विंडोज़ में आप जाइए, टाइमलाइन में आप क्लिक कीजिए। टाइमलाइन के पैनल में आप देखिए इधर पे आपको दो लेयर हमारे शो कर रहे हैं, जो हमारे इधर नॉर्मल लेयर पैनल के अंदर दिखा था कलर एनिमेशन और कार, और वही चीज़ हमें टाइमलाइन के अंदर भी यहाँ शो कर रही है। तो जो हमें एनिमेशन करना है वो कलर एनिमेशन वाली लेयर के ऊपर करना है, जिसमें आप देखिए कलर एनिमेशन जहाँ लिखा हुआ शो कर रहे हैं, यहाँ पे एक छोटा सा आइकन है, आप यहाँ पर सिंपली क्लिक कीजिए, जिसमें आपको इधर पे तीन ऑप्शन दिखा रहे हैं, पोजिशन, ऑपोसिटी, स्टाइल। ये जो टाइमलाइन वाला हमारा पैनल है इसे अगर आप प्रॉपरली नहीं देख पा रहे हैं अपने विंडो पे, इसको लेफ्ट क्लिक दबाकर आप ऐसे ऊपर की ओर ऐसे ड्रैग कीजिए। इसके बाद ये जो स्टाइल हमारा ऑप्शन है यहाँ पे आप सिंपली, और आपका ये जो स्लाइडर है पहले तो जीरो सेकंड पे होना चाहिए ये, उसके बाद आप स्टाइल पे यहाँ क्लिक कीजिए। तो देखिए स्टाइल पे क्लिक करते ही इधर पे की ऐड हो गई है। इसके बाद ये जो हमारा स्लाइडर है, इस स्लाइडर को हम टू सेकंड तक लेके जाएंगे। लेफ्ट क्लिक दबाकर आप इसे ऐसे ड्रैग कीजिए। ये देखिए इधर पे ड्रैग करते इधर पे टू सेकंड का इधर पे पैरामीटर हमें दिखा रहा है। इसके बाद आप यहाँ से ये छोटा सा जो आइकन आपको दिख रहा है ऐड और रिमूव की फ्रेम एड प्ले हेड, यहाँ पर सिंपली क्लिक कीजिए तो ये की हमारे यहाँ ऐड हो गई है। इसके बाद मुझे इस स्लाइडर को 10 फ्रेम आगे बढ़ाना है, जिसके लिए हम अपने स्लाइडर को लेफ्ट क्लिक दबाकर 10 फ्रेम आगे ऐसे ड्रैग करके फॉरवर्ड करेंगे।
देखिए इधर पे आपको शो कर रहा है टू सेकंड टेन फ्रेम। इसके बाद आपका ये जो कलर एनिमेशन वाला जो लेयर था जिसमें हमने लेयर स्टाइल का जो यूज़ किया था कलर ओवरले, यहाँ पर आप डबल क्लिक कीजिए तो ये लेयर स्टाइल का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ब्लेंडिंग मोड ओवरले है हमारा और ये जो कलर, तो कलर में आप यहाँ पर सिंपली क्लिक कीजिए और कलर यहाँ से हम चेंज करेंगे दिस टाइम। तो ये जो स्लाइडर आपको यहाँ दिख रहा है, यहाँ से आप कलर चेंज कर लीजिए, कुछ जो भी कलर आप अपनी कार में देखना चाहते हैं वैसा कलर आप यहाँ से पसंद कर लीजिए। ओके बटन में आप क्लिक कीजिए और यहाँ से भी ओके बटन में क्लिक कीजिए। जैसे मैंने ओके में क्लिक किया, यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिकली एक की ऐड हो गई है। इसके बाद हम इस टाइमलाइन के स्लाइडर को और आगे एक्सटेंड करेंगे, मे बी फोर सेकेंड। देखिए फोर सेकेंड यहाँ पर शो कर रहा है आपको, चार सेकेंड तक मैं इस स्लाइडर को लेके गया। उसके बाद हम इधर पे की फिर से ऐड करेंगे। स्टाइल के बाजू में ये छोटा सा जो आइकन है, ऐड और रिमूव की फ्रेम एट प्ले हेड, इसे क्लिक कर दीजिए। और इस स्लाइडर को हम वंस अगेन टेन फ्रेम आगे एक्सटेंड करेंगे, जिसके लिए हम अपने स्लाइडर को ऐसे ड्रैग करके लेके जाएंगे फोर सेकंड टेन फ्रेम। उसके बाद कलर ओवरले ऑप्शन को आप फिर से क्लिक कीजिए और यहाँ से हम कुछ डिफरेंट कलर इस बार लेंगे और यहाँ ओके बटन में आप क्लिक कर दीजिए। ये देखिए इधर ऑटोमेटिकली की ऐड हो गई है। और इस टाइमलाइन को जूम आउट करने के लिए ये छोटा सा आपको इधर पर स्लाइडर दिख रहा है, इसको आप लेफ्ट की ओर ऐसे ड्रैग करेंगे तो ये छोटा हो जाएगा। अब मुझे अपने इस एनिमेशन का टाइम ड्यूरेशन एक सेकंड और बढ़ाना है, जिसके लिए जो कलर एनिमेशन वाली जो मेरी लेयर है ये इधर पे आप देखिए, जैसे मैं माउस का पॉइंटर लेके जा रहा हूँ इस प्रकार का कुछ आइकन बन रहा है। इसको आप लेफ्ट क्लिक दबाकर ऐसे आगे की ओर ड्रैग कीजिए और आपको एंड ड्यूरेशन आपको यहाँ पर दिखा रहा है, तो इसे आप सिक्स सेकंड तक लेके जाइए। ये देखिए सिक्स सेकंड आपको यहाँ शो कर रहा होगा, तो यहाँ तक हम लेके जाएंगे इसे। और ये जो हमारी नीचे बैकग्राउंड वाली जो लेयर है, कार वाली लेयर है, उसको भी हम सिक्स सेकंड तक लेके जाएंगे। सिंपली आप अपने माउस का कर्सर पॉइंटर ऐसे लेके आइए और उसे ड्रैग कीजिए लेफ्ट क्लिक दबाकर, जब तक ये सिक्स सेकंड तक ना पहुंच जाए। ये हमने इसे सिक्स सेकंड तक एक्सटेंड कर दिया। इसके बाद आप अपने स्लाइडर को सिक्स सेकंड के मार्क तक लेके जाइए और यहाँ पर हम एक की ऐड करेंगे फिर से। और मैं चाहता हूँ कि इसे दस फ्रेम और बढ़ाना चाहता हूँ, तो इसे मैं फिर से थोड़ा सा एक्सटेंड कर रहा हूँ, round about six second ten frame. नीचे वाले को भी हम वैसे ही करेंगे और अपने स्लाइडर को एकदम एक्सट्रीम एंड तक लेके जाएंगे। इसके बाद कलर ओवरले वाला जो हमारा ऑप्शन है यहाँ पर फिर से हम क्लिक करेंगे और इस बार हम कुछ डिफरेंट कलर लेंगे। ओके में क्लिक कर दीजिए आप। सो, ये हमारा इधर पे एनिमेशन कंप्लीट हो चुका है। अपने इस एनिमेशन को देखने के लिए, प्ले करने के लिए आप सिंपली यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं।
ये देखिए हमारा एनिमेशन यहाँ पर शुरू हो चुका है। अब इस एनिमेशन को एज अ वीडियो या फोटोशॉप के बाहर देखने के लिए, इसका फाइनल आउटपुट निकालने के लिए सबसे पहले तो मैं इस एनिमेशन को यहाँ पॉज कर देता हूँ और इसका final output as a video निकालने के लिए हम सिंपली या तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, ये छोटा सा आइकन आपको दिख रहा है, या फिर आप सिंपली यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं रेंडर वीडियो, या फिर तीसरा ऑप्शन आपके पास है फाइल में आप जाइए, यहाँ पर फाइल के अंदर एक्सपोर्ट रेंडर वीडियो, इन तीनों ऑप्शन में आप कहीं भी क्लिक कर दीजिए, रेंडर वीडियो का जो डायलॉग बॉक्स है आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें आप अपने इस एनिमेशन को कुछ नाम दे सकते हैं, कलर एनिमेशन ऑफ, और इधर सेलेक्ट फोल्डर में आप अपना डेस्टिनेशन बता सकते हैं कि ये फाइनल आउटपुट आपका कहाँ निकलना चाहिए। तो बाय डिफॉल्ट मैं डेस्कटॉप सेलेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पर, ओके में आप क्लिक कर दीजिए। फॉर्मेट में हमें यहाँ पर तीन ऑप्शंस हैं, H two six four quick time D P X, तो इधर पे बाय डिफॉल्ट हम एच टू सिक्स फोर ले रहे हैं। फिर इधर पे प्रीसेट्स के अंदर हमें डिफॉल्ट बहुत सारे प्रीसेट्स हैं, तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस हैं हमें यहाँ पर, तो हम यहाँ पर पाल डी वी सेलेक्ट कर रहे हैं। और इधर पे फ्रेम रेट आप चाहे तो चेंज कर सकते हैं। वैसे हमारे टाइमलाइन में ये थर्टी फ्रेम पर सेकंड था, तो आप यहाँ पर थर्टी फ्रेम पर सेकंड रख सकते हैं, या फिर आप इसे ट्वेंटी फाइव फ्रेम पर सेकंड पे भी इसका रेंडर निकाल सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन सबसे इम्पोर्टेंट है, आप रेंडर बटन में यहाँ क्लिक कीजिए, उसके बाद ये आपका final output as a video हमें मिल जाएगा। तो मैं सिंपली यहाँ पर रेंडर बटन में क्लिक कर रहा हूँ। रेंडर में क्लिक करते ही ये फाइनल आउटपुट हमारा निकलना शुरू हो गया। सो फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई
तो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। Thank you friends for watching my video.